हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं सर शुक्ला आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का इंपॉर्टेंट वीडियो हमारे बीए फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए होने वाला है। जी हाँ, जो भी हमारे स्टूडेंट अभी अभी बीए में एडमिशन लिए हैं, जी हाँ बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लिए हैं इंटर पास करके लिए करके उनके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट हंड्रेड एमसीक्यू टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन हैं जो इस वीडियो में समाहित किए गए हैं। आपकी क्लास जो है इंग्लिश की प्रारंभ कर दी गई है। बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि सर क्लास जल्दी से जल्दी प्रारंभ करिए। तो सबसे पहले एमसीक्यू से ही प्रारंभ करते हैं। कई सारी यूनिवर्सिटीज़ हमारी ऐसी हैं, जैसे लखनऊ यूनिवर्सिटी है, अन्य यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसमें क्या है कि एमसीक्यू टाइप का ही पेपर होता है, तो उन सारे स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रहेगा। और जहाँ भी लिखित परीक्षाएं होती हैं, जहाँ जिन भी यूनिवर्सिटीज़ में, जैसे अवध यूनिवर्सिटीज़ में, वीर बहादुर यूनिवर्सिटी में, इन सारी यूनिवर्सिटी में क्या होता है कि जहाँ लिखित परीक्षाएं होती हैं वहाँ पर वेरी शॉर्ट आंसर टाइप का टेन क्वेश्चन आपका आता है, यानी टेन क्वेश्चन से ट्वेंटी नंबर जो है वो आपको प्राप्त करने होते हैं। जी हाँ, आपके दस क्वेश्चन पे बीस नंबर मिलने होते हैं, यानी जो सेक्शन ये आपका रहता है वो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप का क्वेश्चन रहता है। तो वो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप का क्वेश्चन जो है वो आप इस वीडियो से आसानी से तैयार कर पाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, बहुत ही आसानी से इसको आप समझ पाएंगे कि कैसे आप वेरी शॉर्ट आंसर भी आप इससे लिख सकते हैं। तो ये सबके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा दोस्तों, चाहे उनकी लिखित परीक्षा होनी है चाहे ऑब्जेक्टिव परीक्षा होनी है, तो दोनों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए इस वीडियो में देखते हैं कि कौन-कौन सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो हंड्रेड क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूड किए गए हैं, कितने इंपॉर्टेंट हैं उनको देख लीजिए फटाफट। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आपके लिए। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। और सबसे पहले दोस्तों आप लोगों से ये कहना है कि जो भी हमारे स्टूडेंट, जो भी हमारे विद्यार्थी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें और ऑल पर क्लिक कर दें ताकि वीडियो की सारी नोटिफिकेशन उनको मिलती रहे। जैसे ही कोई वीडियो आपसे रिलेटेड अपलोड हो सबसे पहले आपको उसकी सूचना मिले और आप उसमें निहित जानकारी आसानी से हासिल कर सकें और अपनी परीक्षा की तैयारी बहुत अच्छे ढंग से कर पाएँ। चूँकि आप जानते हैं कि सेमेस्टर वाइज परीक्षाएं यानी बहुत जल्दी ही छः महीने के अंदर, छः महीने तक ही परीक्षाएं हो जाती हैं, तो आप अपनी परीक्षा की तैयारी शुरू कर दीजिए। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन दोस्तों लिखा हुआ है बायो। जी हाँ, बायो मीन्स, ये क्वेश्चन आपका बायो मीन्स यानी बायो का मतलब क्या होता है, लाइफ होता है, रीड होता है, सेल्फ होता है या राइट होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में ऐसे ही आपकी परीक्षा में रहेंगे, चारों में से एक ऑप्शन सही रहेगा, एक ऑप्शन वो आप जो एम आर सी आपको मिलेगी उस पर आपको कलर कर देना रहेगा, उसके नीचे जो गोला बना रहेगा। तो यहाँ पर बायो का मतलब ऑप्शन नंबर ए आपका सही है दोस्तों, लाइफ होता है। जी हाँ, बायो का मतलब क्या होता है, लाइफ। जैसे आप पढ़ते हैं बायोलॉजी अर्थात जीव विज्ञान, तो लाइफ से ही रिलेटेड है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन कि क्या है कि personal narrative is a type of. जी हाँ, पर्सनल नैरेटिव जो है वो क्या चीज़ है, किस तरह का टाइप है, ये चीज़ आपको जानना है कि पर्सनल नैरेटिव क्या चीज़ होता है।
तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, चार ऑप्शन आपके दिए रहते हैं कि पर्सनल नैरेटिव क्या चीज़ है। चारों ऑप्शन में से ऑटोबायोग्राफी है कि बायोग्राफी है कि बोथ है या नीदर या कोई नहीं है। तो ऑटोबायोग्राफी का मतलब आप समझते हैं आत्मकथा होता है, बायोग्राफी का मतलब जीवनी होता है, बोथ यानी दोनों और नीदर यानी कोई नहीं। तो जो पर्सनल नैरेटिव यानी पर्सनल नैरेटिव का मतलब व्यक्तिगत उपाख्यान होते हैं या व्यक्तिगत कथा जो होती है यानी खुद से रिलेटेड, तो वो कहानी जो आप खुद से मतलब खुद से रिलेटेड कोई कहानी होती है तो उसको ऑटोबायोग्राफी कहते हैं यानी आत्मकथा कहते हैं। यानी लेखक जब अपने बारे में कोई चीज़ लिखता है तो वो ऑटोबायोग्राफी होती है, यानी जो पर्सनल नैरेटिव होगा वो क्या होगा, ऑटोबायोग्राफी होगा यानी आत्मकथा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The author is the subject. Author subject होता है यानी विषय होता है किस चीज़ में, ऑटोबायोग्राफी में, बायोग्राफी में या बोथ या नीदर यानी कोई में नहीं। तो ऑटोबायोग्राफी में आप पहले ही ऊपर के क्वेश्चन में ही क्या ऑटोबायोग्राफी में ही जो राइटर होता है वो क्या होता है, सब्जेक्ट होता है, लेखक जो है विषय होता है, यानी उसी से रिलेटेड वो कहानी लिखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Short essay that details with a single subject or event, यानी जो शॉर्ट एसे होता है जो केवल एक ही सिंगल सब्जेक्ट या घटना पर लिखी जाती है, सिंगल विषय यानी एक ही विषय या घटना पर लिखी जाती है, वो क्या होती है, ऑटोबायोग्राफी होती है, बायोग्राफी या मेमोरी या पर्सनल नैरेटिव होता है। तो चारों में से दोस्तों आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सही हो जाएगा डी वाला, यानी पर्सनल नैरेटिव जो क्या होता है कि व्यक्तिगत जो उपाख्यान होते हैं या व्यक्तिगत कथा जो होती है वो सिंगल सब्जेक्ट या इवेंट पर ही लिखी जाती है, यानी सिंगल विषय या एक ही विषय या घटना पर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A short story must have, यानी शॉर्ट स्टोरी में होना चाहिए क्या चीज़ होना चाहिए, टाइटल शीर्षक होना चाहिए, बैकग्राउंड उसका होना चाहिए, थीम होनी चाहिए, विषय या ऑल ऑफ these या सारे होने चाहिए। तो शॉर्ट स्टोरी में दोस्तों क्या टाइटल तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टाइटल का मतलब शीर्षक, किसी कहानी का कोई नाम जो है, शीर्षक जो है वो होना बहुत इंपॉर्टेंट है। बैकग्राउंड भी लगभग इंपॉर्टेंट है, थीम भी यानी विषय भी होना चाहिए। तो ऑल ऑफ these पर ही आप क्लिक कर देंगे यानी टिक लगा देंगे कि चारों क्या है मतलब तीनों ऑप्शन जो है वो तीनों इंपॉर्टेंट हैं शॉर्ट स्टोरी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, before reading short story it is must to read first, यानी शॉर्ट स्टोरी पढ़ने से पहले आपको क्या चीज़ पढ़नी चाहिए, यानी शॉर्ट स्टोरी पढ़ने से पहले आपको सबसे पहले क्या पढ़ना चाहिए, उसकी हिस्ट्री पढ़नी चाहिए यानी इतिहास या समरी सारांश पढ़ना चाहिए, शीर्षक पढ़ना चाहिए, ऑल ऑफ the above. तो शॉर्ट स्टोरी पढ़ने से पहले दोस्तों आपको इम्पॉर्टेंट है कि आपका क्या पढ़ना चाहिए? टाइटल ज़रूर पढ़ना चाहिए। क्या पढ़ना चाहिए दोस्तों? टाइटल पढ़ना चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी जो है यही आपका सही ऑप्शन हो जाएगा। यानी टाइटल शीर्षक जरूर पढ़ना चाहिए। कहानी पढ़ते समय आप शीर्षक जरूर देखते हैं, उसकी हिस्ट्री तो जब आप पढ़ेंगे तब आप उसकी समरी और हिस्ट्री पढ़ने के बाद आपको समझ में आएगा। तो टाइटल जो है वो मेन है कि स्टोरी पढ़ने से पहले आपको टाइटल जरूर पढ़ना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the most important part of the story is, यानी कहानी का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है क्या होता है? थीम होता है, लैंग्वेज होता है, या ए बी दोनों होता है, या नन ऑफ these कोई नहीं होता। तो कहा थीम यानी विषय होता है या लैंग्वेज यानी भाषा होती है, या दोनों होती है या कोई नहीं होती है। तो वैसे दोस्तों क्या यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होना चाहिए? यहाँ पर ऑप्शन दोस्तों आपका सही होना चाहिए दोनों। जी हाँ, थीम भी होना चाहिए, यानी विषय जब तक नहीं रहेगा तब तक कोई स्टोरी कैसे लिखी जाए, यानी हर स्टोरी का कोई ना कोई विषय होता है। और लैंग्वेज सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि भाषा जो है वो कहानी की, जब भाषा नहीं रहेगी तो बिना भाषा के कैसे आप कहानी लिख पाएंगे। तो बोथ ए एंड बी दोनों, यानी दोनों आपको ए एंड बी दोनों सही है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, short story is famous by its. Short story famous होती है, प्रसिद्ध होती है, कैसे प्रसिद्ध होती है, अपने किस कारण से प्रसिद्ध होती है? यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टाइटल से या कैरेक्टर से या आप देख सकते हैं लैंग्वेज से या ऑल ऑफ the above, चारों से। तो शॉर्ट स्टोरी दोस्तों कहानी अब आप खुद ही अनुमान लगा सकते हैं कि कहानी कैसे फेमस होती है। टाइटल भी इम्पोर्टेंट है, टाइटल से भी बहुत सारी कहानियाँ फेमस होती हैं, और कैरेक्टर चरित्र भी अगर अच्छा रहेगा, उसके पात्र अच्छे रहेंगे तब भी कहानी फेमस हो सकती है, लैंग्वेज से भी फेमस होती है। तो ऑल ऑफ the above जो है यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, यानी ऑल ऑफ these, यहाँ पर ऑल ऑफ these लिखा गया है तो ऑल ऑफ these जो है यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी जो आपका है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑल ऑफ these, यानी ये सारी चीज़ें जो है वो कहानी में होनी चाहिए, वो फेमस कर सकती हैं कहानी को। अब नेक्स्ट आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या है। अगला क्वेश्चन यहाँ से देखिए कि क्या चीज़ है, यहाँ पर लिखा है there are three types of point of view, यानी तीन प्रकार के पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं। पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब आप समझते हैं दृष्टिकोण, जो आपका यूनिट नंबर थर्ड से आपका रिलेटेड रहेगा, यानी prose divise, जो prose divise जो आपको उसमें बताया गया है, आपका जो सिलेबस का वीडियो अपलोड किया गया है, बहुत सारे स्टूडेंट अगर, अगर उनको नहीं देखे हैं, सिलेबस अपना नहीं चेक किए हैं, तो सिलेबस का वीडियो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। आपको आप लोग दोस्तों चैनल पेज पर BA 1st semester के नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें बहुत सारे वीडियो पहले से भी आपको मिल सकते हैं, अपलोड किए गए हैं। सा-, मा-, solved model paper, model paper और सिलेबस या अन्य चैप्टर से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो उसमें इंक्लूड हैं, आप उसको देख लीजिए, बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट आपके लिए होंगे। अगर उसको नहीं देखा है तो देख लीजिए। और सबसे पहले सिलेबस का जरूर चेक कर लें, चूँकि क्या-क्या चीज़ पढ़ना है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको जानने के लिए कि क्या आपको पढ़ना है। तो आइए देखते हैं दोस्तों, यानी ये आपको बताया गया कि prose divise का यानी जो थर्ड यूनिट आपकी है उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन है, there are three types of point of view, यानी तीन प्रकार के होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं। ए है फर्स्ट, सेकंड और सेकंड लिमिटेड, या बी ऑप्शन है first, first limited and second, या फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, या first second and second omniscient. तो कौन सा ओमनिसिएंट लिखा हुआ है, कौन सा इसमें से सही है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, तीन प्रकार के जो पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, तीन प्रकार के पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, एनेक्डोट कैन बी, यानी एनेक्डोट्स जो है वो किस तरह से हो सकता है, फिलोसफिकल हो सकता है या रेमिनिसेंट हो सकता है या ह्यूमरस हो सकता है या ऑल ऑफ the above, यानी तीनों तरह से हो सकता है। तो किस प्रकार से हो सकता है एनेक्डोट, जो आपका उपाख्यान या जो इस तरह से होता है वो किस तरह से हो सकता है, फिलासफल रह, रह सकता है या रेमिनिसेंट हो सकता है या ह्यूमरस हो सकता है या ऑल ऑफ the above, यानी तो डी हो सकता है दोस्तों, यानी ये डी ऑप्शन सही रहेगा, यानी तीनों तरह से हो सकता है दोस्तों, यहाँ पर तीनों तरह से हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एनेक्डोट क्या चीज़ है। एनेक्डोट के बारे में आगे दिया गया है कि anecdote are very very valuable and easy to use because of their, यानी एनेक्डोट जो है, उपाख्यान जो है वो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। यहाँ पर ये बी लिखा हुआ है दोस्तों, थोड़ा मिस है, वैल्यूएबल है और इजी है यूज करने के लिए, क्योंकि उसकी क्या होती है, लिमिट होती है, डिवर्सिटी भिन्नता होती है, सेटिंग उसकी अच्छी होती है, या नन ऑफ the above, यानी इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये आपका सही है यहाँ पर, यानी विभिन्नता जो है, डिवर्सिटी जो है होती है, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा यूज के मतलब आसानी से यूज किया जा सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप फिर डॉट डॉट किया गया है, यानी इन चारों ऑप्शन में से यहाँ पर कोई एक भरना है। Is an aphorism that is considered title stale overly general और मीनिंगलेस, यानी ये क्या चीज़ है, किस चीज़ के बारे में कहा जा रहा है, ट्रूइज्म है या पैराडॉक्स है या प्रोवर्ब है या एजेज है, तो ये क्या चीज़ है चारों में से कि जो ऐसा अफोरिज्म है कि that is considered title stale overly general और मीनिंगलेस, यानी जिसको इस तरह से कंसीडर्ड, यानी जिसके बारे में ऐसा विचार किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए वाला हो जाएगा, जी हाँ, ट्रूइज्म, इसको आपको यहाँ पर भरना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when a character speaks in aphorism he or she often comes across as, यानी जब कोई कैरेक्टर होता है, पात्र होता है, जब वो अफोरिज्म का प्रयोग करता है तो वो क्या होता है, प्रायः वो किस चीज़ के पार चला जाता है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, करेजियस, एल्डरली, वाइस या कंपैशनेट, कंपैशनेट, कंपैशनेट लिखा हुआ है। तो करेजियस है या एल्डरली है या वाइस है या कंपर कंपैशनेट है, इन चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, वाइस यानी बुद्धिमान। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, one of the primary tools of aphorism, यानी अफोरिज्म का सबसे प्राइमरी टूल्स जो है, जो प्राइमरी अवयव आप कह सकते हैं वो है, वो क्या है? मेटाफर है, ट्रूइज्म है, आयरोनी है या एजेज है। तो चारों में से कौन सा सही है दोस्तों आपका? ऑप्शन नंबर ए सही है, यानी मेटाफर जो है रूपक, रूपक से रिलेटेड, रूपक अलंकार जो होता है, तो मेटाफर बहुत ज़्यादा प्राइमरी मतलब इंपॉर्टेंट है, यानी प्राइमरी टूल्स है अफोरिज्म का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द टाइ हाँ the literal definition of antithesis, यानी एंटीथेसिस का जो लिटरली साहित्यिक डिफिनीशन है, परिभाषा है, वो क्या है? बैकग्राउंड्स, अगेंस्ट, पैरेलल या अपोजिट, यानी बैकग्राउंड में रहती है, बैक हाँ बैकवर्ड लिखा हुआ है, बैकवर्ड रहती है या अगेंस्ट विपरीत, पैरेलल समांतर या अपोजिट विपरीत रहती है। तो ये चारों में से कौन सा आपका सही हो जाएगा? यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, यानी अपोजिट, अपोजिट यानी उसके ठीक उल्टा या विरुद्ध होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, instead of trying to include antithesis in your writing, यानी एंटीथेसिस का प्रयोग जो है वो अपनी राइटिंग में करने के बजाय it is best to practice, यानी उसके अलावा और क्या प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, उससे ज़्यादा क्या बेटर हो सकता है। तो avoiding these very risky literary technique, यानी ये रिस्की जो लिटरेरी टेक्निक है इसको अवॉइड किया जाए, या crafting a clear thesis statement, clear thesis statement का प्रयोग किया जाए, यूजिंग पैरेलल स्ट्रक्चर, समांतर स्ट्रक्चर का यूज किया जाए, या Carefully analysing antithesis in other authors work, यानी दूसरे के वर्क में, दूसरे मतलब दूसरे लेखक के वर्क में इसको एनालाइज किया जाए केयरफुली, सावधानी से। तो कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा दोस्तों? चारों में से आपका ए बी सी डी चार ऑप्शन आपका बताया गया, चारों में से कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी आपका सही हो जाएगा, यूजिंग पैरेलल स्ट्रक्चर, यानी समांतर स्ट्रक्चर का प्रयोग जो है वो करना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है what is imagery. जी हाँ, इमेजरी क्या है? इमेजरी का मतलब कल्पना से रिलेटेड है, अलंकार से रिलेटेड है दोस्तों ये। तो ये चारों में से क्या है? इंटरेस्टिंग डायलॉग है या विविड सेंसरी डिस्क्रिप्शन है या कैरेक्टर डेवलपमेंट है या बोथ ए एंड बी है। तो इमेजरी जो कल्पना है वो क्या चीज़ है? इंटरेस्टिंग डायलॉग है यानी रुचकर डायलॉग है या विविड सेंसरी डिस्क्रिप्शन यानी आप कह सकते हैं जीवंत संवेदी विवरण जो है ये है, या कैरेक्टर डेवलपमेंट है यानी चरित्रिक विकास जो है, या बोथ ए एंड बी। तो यहाँ पर बी वाला ही आपका ऑप्शन सही रहेगा। जी हाँ, विविड सेंसरी डिस्क्रिप्शन यानी जीवंत संवेदी विवरण जो होता है वही इमेजरी होता है। अब आप अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ से, which of the following is not a type of imagery, यानी नीचे लिखा हुआ जो चार है ये इमेजरी का प्रकार नहीं है, चारों में से कौन सा नहीं है, चारों में से कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर दिए गए हैं आपके, विजुअल इमेजरी, एडिशनल हाँ auditory imagery, extra sensory imagery या टेक्टाइल इमेजरी। जी हाँ, ये चारों में से कौन सा आपका सही है, यानी विजुअल दृश्यपरक जो दृश्यात्मक आप कह सकते हैं इस तरह की, या ऑडिटरी जो आप कह सकते हैं श्रवण जो होता है, श्रवण इमेजरी जो कल्पना होती है, या एक्स्ट्रा सेंसरी या टेक्टिल इमेजरी यानी स्पर्शनीय इमेजरी। तो चारों में से आपका कह रहा है कि कौन सा ये इमेजरी का टाइप नहीं है। तो सी वाला जो है दोस्तों आपका यही करेक्ट आंसर है, यानी एक्स्ट्रा सेंसरी इमेजरी जो है वो इमेजनरी का टाइप नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when was imagery by used, यानी इमेजरी जो है व्हेन, हाँ सॉरी लिखा है व्हेन, हाँ होन, when can imagery by used, या कब इमेजरी का यूज किया जाता है। तो पोएम में, नॉवेल में या इन अ साइंटिफिक पेपर में, यानी वैज्ञानिक पेपर कोई हो, या पोएम कविता या उपन्यास हो, या in both A and B में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट हो जाएगा, यानी ए और बी दोनों में यूज किया जाता है इमेजरी का, यानी पोएम में भी और नॉवेल में भी। पोएम और नॉवेल जो है दोनों में इमेजरी का यूज किया जाता है। ये यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या है। अगला क्वेश्चन आपका है दोस्तों, in which year Bhabini Bhattacharya born. जी हाँ, भामिनी भट्टाचार्य का जन्म जो है कब हुआ था। भामिनी भट्टाचार्य का जो कंट्रीब्यूशन है इंडियन इंग्लिश राइटिंग में ये आपको पढ़ना है। तो उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन है कि भामिनी भट्टाचार्य का जन्म जो है वो कब हुआ था, 1902 में, 1904 में, 1906 में या 1908 में। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पर सी करेक्ट है आपका, सी नंबर करेक्ट रहेगा, यानी 1906 में, 1906 में भामिनी भट्टाचार्य का जन्म हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in which university Bhabini was educated. उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन है कि किस यूनिवर्सिटी में भाविनी ने शिक्षा प्राप्त की थी, पटना में, दिल्ली में, कलकत्ता में या केरला में। चार यूनिवर्सिटी का नाम दिया गया है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट रहेगा, पटना यूनिवर्सिटी में दोस्तों भाविनी भट्टाचार्य ने अपनी शिक्षा प्राप्त की थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many novels did Bhattacharya write in all, यानी कितने नॉवेल्स भट्टाचार्य ने लिखे हैं। ए है वन, बी है टू, सी है फोर, डी है फाइव, यानी कितने नॉवेल्स भाविनी भट्टाचार्य ने लिखे हैं ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी यानी फाइव नॉवेल्स लिखे हैं, यानी ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी भाविनी भट्टाचार्य ने कितने नॉवेल लिखे, फाइव नॉवेल लिखे हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। Most of the novels of R K Narayan, most of the novels of R K Narayan are set in, यानी ज़्यादातर आर के नारायण साहब के नॉवेल्स जो हैं वो कहाँ पर सेट किए गए हैं, यानी उनको कहाँ पर सेट किया गया है, कहाँ से बनाया गया है, यानी पृष्ठभूमि उसकी कहाँ की दिखाई गई है, मद्रास की, मालगुडी की या त्रिवेंद्रम की या मानो मजरा की। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों। तो आप जान लीजिए कि मालगुडी जो है यही आपका सही है। मालगुडी डेज एक बहुत ही फेमस रचना है आर के नारायण साहब की, तो ज़्यादातर उनके जो नॉवेल्स हैं वो मालगुडी में ही सेट किए गए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आर के नारायण is an, यानी आर के नारायण साहब एक क्या हैं, इंग्लिश नॉवलिस्ट हैं, एंग्लो इंडियन नॉवलिस्ट हैं या इंडो एंग्लिकन नॉवलिस्ट हैं या अमेरिकन नॉवलिस्ट हैं। तो आर के नारायण साहब कहाँ के नॉवलिस्ट हैं दोस्तों, आपके ये इंडो एंग्लिकन नॉवलिस्ट हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। ऑप्शन नंबर कौन सही है दोस्तों, सी सही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who was the first recipient of the Sahitya Akademi award for the best writing in English, यानी अंग्रेजी में बहुत अच्छा लेख-, लेखन के लिए, बहुत अच्छा लिखने के लिए सबसे पहले साहित्य अकादमी अवार्ड जो है ये किसको मिला था। साहित्य अकादमी अवार्ड बहुत ही फेमस अवार्ड है साहित्य का अपने देश में, भारत में। तो ये सबसे पहले किसको लिखा था, मिला था, आर के नारायण साहब को, मुल्क राज आनंद को, राजा राव को या खुशवंत सिंह को। तो चार ऑप्शन दिया गया दोस्तों। सबसे पहले अंग्रेजी में लेखन के लिए आपको आर के नारायण साहब को ही मिला था। जी हाँ, किसको मिला था साहित्य अकादमी अवार्ड, आर के नारायण को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देख लीजिए। Which of R K Narayan novels became the most popular, कौन से आर के नारायण साहब के नॉवेल्स है जो बहुत ज़्यादा फेमस हुए, मोस्ट पॉपुलर यानी बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था, गाइड या मतलब द गाइड या the bachelor of arts, the vendor of sweet या द फाइनेंशियल एक्सपर्ट। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, चारों में से कौन सा सही है फटाफट आप लोग जानते ही होंगे, बहुत ही फेमस, जो इनका सबसे फेमस आर के नारायण साहब का नॉवेल रहा है द गाइड. जी हाँ, गाइड जो है ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इस पर दोस्तों फिल्म भी बन चुकी है, बहुत पुरानी फिल्म है द गाइड, आप लोग देख भी सकते हैं उसको बॉलीवुड में। तो इनके नॉवेल के ही ऊपर ही वो फिल्म बनाई गई है, तो बहुत ही ज़्यादा फेमस था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि Rabindranath Tagore got Nobel prize in, यानी नवी रविन्द्रनाथ टैगोर साहब को नोबेल प्राइज़ कब मिला था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर साहब को नोबेल प्राइज़ मिला था। नोबेल प्राइज़ आप जानते हैं दोस्तों कि बहुत ही फेमस पुरस्कार है, अवार्ड है, ये अंतर्राष्ट्रीय लेवल का सबसे बड़ा अवार्ड है जो पाँच छः क्षेत्रों में आपको दिया, मतलब जो अच्छा कार्य करते हैं किसी भी देश के हों, चाहे कहीं के भी हों, किसी भी देश के, तो उनको दिया जाता है, चाहे साहित्य में करें या भौतिक विज्ञान में या रसायन विज्ञान में या अर्थशास्त्र में या शांति के लिए या साहित्य के लिए। तो छः पाँच छः क्षेत्र हैं, छः क्षेत्र लगभग, तो उसमें मिलता है ये। तो इन रविन्द्रनाथ टैगोर साहब को साहित्य के लिए ही मिला था, आप जान लीजिए साहित्य के लिए ही मिला था। और इनकी पुस्तक एक है बहुत फेमस पुस्तक गीतांजलि, उस पर ही इनको मिला था, उस पुस्तक के कारण ही। तो ये कब मिला था? 1912 में, 1913, 1917 या 1923 में? तो 1900, यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों 1913। जी हाँ, 1913 में रविन्द्रनाथ टैगोर साहब को नोबेल प्राइज प्राप्त हुआ था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Mulk Raj Anand autobiographical novel is, यानी मुल्क राज आनंद साहब का ऑटोबायोग्राफिकल नॉवेल यानी आत्मकथात्मक उपन्यास जो है वो कौन है? सेवन समर्स है, द अनटचेबल है, द कूली है या नन ऑफ these. Coolie भी बहुत फेमस रचना है दोस्तों, याद रखिएगा। राइटर का नाम आ सकता है कि कूली किसकी रचना है, तो मुल्क राज आनंद साहब की है, जाने रहिएगा। तो इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा इनका ऑटोबायोग्राफिकल यानी आत्मकथात्मक उपन्यास है, तो सेवन समर्स। जी हाँ, सेवन समर्स जो है ये इनकी आत्मकथात्मक उपन्यास है, तो ये जाने रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was Sarojini Naidu's original name, यानी सरोजिनी नायडू का ओरिजिनल नाम क्या था? सरोजिनी नायडू के नाम से तो आप जानते ही हैं, लेकिन उनका ओरिजिनल नाम जो है, मूल नाम उनका क्या था, वास्तविक नाम तो क्या था? चार ऑप्शन दिया गया है, पद्मिनी गंगोपाध्याय या आगे देखते हैं सरोजिनी चट्टोपाध्याय या अपर्णा मुख्योपाध्याय या सरोजिनी बंदोपाध्याय। तो चारों ऑप्शन में से दोस्तों आपका यहाँ पर सही रहेगा बी वाला ऑप्शन, यानी सरोजिनी चट्टोपाध्याय। जी हाँ, सरोजिनी नायडू जी का ओरिजिनल नेम जो था, वास्तविक नाम जो उनका था वो क्या था? सरोजिनी चट्टोपाध्याय। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when was Sarojini Naidu born. जी हाँ, सरोजिनी नायडू का जन्म कब हुआ था? बहुत ही फेमस राइटर हैं इंग्लिश की, आपके देश की। तो इनका कब हुआ था? तेरह फरवरी एटीन, हाँ, अठारह सौ उन्यासी में, या बाईस मई अठारह सौ बहत्तर को, या अठारह अगस्त अठारह सौ उनहत्तर को, या चौबीस दिसंबर अठारह सौ पैंसठ को। तो चारों ऑप्शन में से दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो है यही आपका करेक्ट आंसर है। कौन सा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए जो है ये आपका करेक्ट आंसर है, इसी पर आपको टिक करना रहेगा। यानी तेरह फरवरी अट्ठारह सौ उन्यासी, एटीन यानी थर्टीन फरवरी एटीन सेवेंटी नाइन को सरोजिनी नायडू जी का जन्म हुआ था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो फटाफट देख लीजिए कि यहाँ पर एक कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। है कोई क्वेश्चन है दोस्तों, what was Behrman's masterpiece. जी हाँ, ये आपका शॉर्ट स्टोरी जो आपकी कहानी है लास्ट लीफ, जी हाँ लास्ट लीफ जो कहानी है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है कि बेहरमन की मास्टरपीस जो थी वो क्या थी। मास्टरपीस का मतलब आप कह सकते हैं बहुत ही उत्कृष्ट कृति जो थी वो कौन सी थी, ओ हेनरी साहब की ये कहानी है। तो चार ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, चार ऑप्शन ए है painting of painting a picture of Sue, यानी शिव की एक उनके पिक्चर की एक पेंटिंग बनाना, या painting a picture of Johnsy, या painting a picture of leaf, या ऑल ऑफ the above. तो चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? तो चारों में से आप कहानी पढ़ेंगे तो समझेंगे कि बेहरमन ने मास्टरपीस जो उनकी सबसे उत्कृष्ट की थी कृत थी वो कौन सी थी। तो painting a picture of leaf, यानी एक पत्ती का चित्र जो है उन्होंने दीवार पे बनाया था, तो ये का जो है वो बहुत ही उनकी उत्कृष्ट रचना थी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what did Behrman die of. Behrman की मृत्यु हो गई थी, कैसे हो गई थी? फीवर से, हार्ट अटैक से, कालरा से या न्यूमोनिया से? तो चार ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, तो चारों में से कौन सा सही है? चारों में से आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। कहानी आपको पूरा उसकी जो समरी है वो आपको बताई जाएगी, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर बताए जाएंगे, तब आप समझ पाएंगे डिटेल में कि क्या चीज़ है। तो न्यूमोनिया से यानी बेहरमन की मृत्यु जो है, जब वो पेंटिंग बनाने लगा था तो बारिश, फिर बाद में बारिश की वजह से वो भीग गया था, तो उसी के कारण उसको न्यूमोनिया हो गया था और उसकी मृत्यु हो गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has looked after Johnsy so well, यानी जॉन्सी की देखभाल, जॉन्सी को भी न्यूमोनिया हुआ था तो उसकी देखभाल कौन करता था बहुत अच्छी तरीके से? शिव करता था, बेहरमन करता था, या जॉन्सी की मदर करती थी, या जॉन्सीज फादर। तो चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? चारों ऑप्शन में से आपका ए नंबर ऑप्शन जो है, शिव जो है, शिव ही उसकी देखभाल बहुत अच्छी तरीके से करती थी जॉन्सी की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who painted the leaf of leaf on the wall, यानी लीफ की पेंटिंग जो है वो वॉल पर किसने बनाई, दीवार पर? तो शिव ने बनाई, जॉन्सी ने बनाई, या बेहरमन ने, या ऑल ऑफ the above. तो अभी क्वेश्चन आपको बताया गया ऊपर के क्वेश्चन में, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो लीफ की पेंटिंग किसने बनाई थी? बेहरमन ने बनाई थी। तो आपका बेहरमन सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was the, why was she making a painting, वह पेंटिंग क्यों बना रही थी? चार ऑप्शन दिया गया है। To present it to Johnsy, Johnsy को प्रेजेंट करने के लिए, उपहार देने के लिए, to present it to Behrman को उपहार देने के लिए, या to earn money, some money यानी कुछ पैसा कमाने के लिए, या to put it in her room, अपने रूम में रखने के लिए। तो चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों? यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, टू अर्न सम मनी यानी कुछ पैसा कमाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what will happen when the last leaf will fall, यानी जब क्या होगा अगर अंतिम पत्ती गिर जाएगी, यानी जो लास्ट लीफ इस कहानी का नाम है वही पूछ रहा है कि जब उस लता, एक लता के बारे में यहाँ पर कहानी में वर्णन है दोस्तों, तो वो जॉन्सी देखा करती है कि लता की प्रत्येक पत्ती एक एक करके गिर रही है, तो वही कह रहा है कि जब लास्ट लीफ गिर जाएगी तो क्या होगा। सी will die, सी का मतलब जॉन्सी से रिलेटेड है, जॉन्सी मर जाएगी, या जॉन्स will die, या बेहरमन will die, या ऑल ऑफ the above. तो यहाँ पर कौन मर जाएगा दोस्तों, तीनों में से या कोई नहीं, या ऑल ऑफ the above यानी तीनों। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। यहाँ पर जॉन्सी होना चाहिए दोस्तों, जॉन्स लिखा हुआ है तो यहाँ क्या होना चाहिए, थोड़ा मिसप्रिंट है यहाँ पर, यहाँ जॉन्सी होना चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी वाला ही सही है, ऑप्शन नंबर बी सही है, यानी जॉन्सी will die. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what was Johnsy looking at out of the window, यानी विंडो के बाहर जो है वो जॉन्सी जो है वो क्या देख रही थी। आ आईबी क्रीपर यानी वही लता जो है, या मैंगो ट्री मैंगो का पेड़ देख रही थी, आ रोज प्लांट एक गुलाब का पौधा देख रही थी, या बनाना ट्री एक केले का पौधा देख रही थी। तो चारों ऑप्शन में से आपको अभी बताया गया कि क्या देख रही थी दोस्तों, एक आईबी क्रीपर अर्थात एक लता, एन आईबी क्रीपर अर्थात एक लता देख रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉन्सी वाज सफरिंग फ्रॉम, किस चीज़ से बीमार थी वो, न्यूमोनिया से, मलेरिया से, हेडेक से या स्टोमक पेन से। तो चारों ऑप्शन में से अगर आपने ध्यान दिया होगा तो अभी आपको पहले ही बता दिया गया था कि जॉन्सी किससे सफ, मतलब सफ़र थी, किससे परेशान थी, किससे बीमार थी, न्यूमोनिया से। तो ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्या है, mention characters of the story, story के जो करेक्टर हैं उनको मेंशन करिए। बेहरमन है, शिव हैं, जॉन्सी हैं, ऑल ऑफ the above हैं। तो जाहिर सी बात है तीनों की बात बार बार घूम घूम के आ रही है, तो तीनों आपके इस कहानी के करेक्टर हो जाएंगे। कौन कौन से, बेहरमन भी हैं, शिव भी हैं, जॉन्सी भी हैं, तो ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट हो जाएगा, यानी ऑल ऑफ the above. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, why do many teenagers feel depressed, यानी बहुत ज़्यादा जो बहुत सारे टीनेजर्स होते हैं, यानी टीन एज के मतलब जो होते हैं, कहने मतलब थर्टीन से लेकर और नाइनटीन के बीच के जिनकी एज होती है, वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस क्यों रहते हैं, यानी बहुत ज़्यादा परेशान डिप्रेशन में क्यों रहते हैं? तो because of too many desires, बहुत सारी इच्छाएं होती हैं उसके कारण, या because of higher appreciation, बहुत ज़्यादा उच्च मतलब उनकी सोच थिंकिंग होती है इसके कारण, या because of inability to cope with the expectation, यानी जो चीज़ उनको एक्सपेक्ट होता है जिस चीज़ के लिए उसको वो हासिल नहीं कर पाते इसके कारण, या ऑल ऑफ द अबव। तो चारों में से ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर आपका सी वाला सही है कि because of inability to cope with the expectations, यानी जो उनकी आशाएं हैं उसके उस प्रकार से वो मतलब इनेबल होते हैं, अयोग्य होते हैं उसके प्रति, यानी उसको कर नहीं पाते, तो इसके कारण बहुत सारे डिप्रेस रहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है वेयर डिड, अगला क्वेश्चन आपका है कि where did Behrman spend his night to make his masterpiece, यानी मास्टरपीस अपनी बनाने के लिए बेहरमन ने अपनी नाइट को, अपनी रात कहाँ बिताई थी। अब चार ऑप्शन देखते हैं दोस्तों आगे क्या दिया गया है। चारों ऑप्शन इन अ होटल, चार ऑप्शन दिया गया है, इन अ होटल या ऑन अ माउंटेन या इन अ हैवी स्टॉर्म या नन ऑफ these, यानी होटल में बिताई थी या माउंटेन पर्वत पे बिताई थी या हैवी स्टॉर्म यानी बहुत ज़्यादा तूफान में बिताई थी या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो चारों में से कौन सा सही है दोस्तों आपका, यानी बेहरमन ने कहाँ पर अपनी रात बिताई थी पेंटिंग बनाने के लिए, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही है, इन अ हैवी स्टॉर्म, यानी हैवी स्टॉर्म में तूफान के कारण ही उसको निमोनिया हो गया था और बाद में उसकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what happened to Behrman after he painted his masterpiece, अपनी मास्टरपीस बनाने उत्कृष्ट जो कृत थी उसको बनाने पेंट करने के बाद क्या हुआ। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, drenched and died of pneumonia या he felt proud and happy या वाज ऑनर्ड या नन ऑफ these. तो चारों में से दोस्तों आपका अगर आप पीछे के क्वेश्चन आपने देख रहे होंगे तो यही बात सही है कि उसको क्या हो गया था, बहुत ज़्यादा वो भीग गया, परेशान हो गया, बीमार पड़ गया और निमोनिया के कारण उसकी मृत्यु हो गई। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। When was Behrman able to make his dream true, यानी बेहरमन अपना ड्रीम जो है उसको ट्रू करने के लिए कब योग्य हुआ, ड्रीम अर्थात स्वप्न अपना पूरा मतलब सच्चा करने के लिए उसको पूरा कैसे कर पाया वो। तो when he painted the last on ivy, यानी जब उसने लास्ट में आईबी यानी लता का चित्र बनाया, पेंट किया, या when he died जब वो मर गया, या when he thought of Johnsy जब उसने जॉन्सी के बारे में सोचा, या नन ऑफ दी, चारों में से कोई नहीं, तीनों में से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर आपका ए ही करेक्ट रहेगा, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि when he painted, when he painted When he painted the last on ivy, यानी जब उसने क्या किया कि लास्ट में आईवी का लता का चित्र बनाया, तभी उस मतलब उसको सच्ची जो है उसके मतलब अपने काम के प्रति अपने अपना स्वप्न जो था वो पूरा कर पाया। उसका ऐसा स्वप्न था कि वो ऐसा करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what misconception had Johnsy develop in her mind, यानी अपने दिमाग में किस तरह की वो गलतफहमी जो थी वो मानसिक वो जॉन्सी को मतलब हो गई थी, उसके दिमाग में डेवलप हो गई थी, पैदा हो गई थी। तो she was great, वो महान है, महान थी। शी कैन not be कर, या she would die with the fall of the last leaf on the creeper, या ऑल ऑफ the above. तो चारों में से दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही है, फटाफट यहाँ पर देख लीजिए कौन सा ऑप्शन सही है। तो यही ऑप्शन जो है सी वाला दोस्तों, यही आपका करेक्ट आंसर रहेगा कि she would die with the fall of the last leaf, F यहाँ होना चाहिए, last leaf on the creeper, यानी जब लता की अंतिम पत, पंत, हाँ, अंतिम पत्ता जो है वो जब गिर जाएगा तो वो मर जाएगी, ऐसा उसके मन में दिमाग में एक डर पैदा हो गया था। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was Behrman dream, Behrman का ड्रीम क्या था, बेहरमन का स्वप्न जो था वो क्या था। तो हाँ, पहला ऑप्शन है टू ट्रैकल द वर्ल्ड, या टू पेंट अ मास्टरपीस, या to make a colourful painting, या टू मेक अ पोस्टर। तो कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका मास्टरपीस से रिलेटेड ही है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, यानी टू पेंट अ मास्टरपीस, सबसे अच्छी कृति बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेंशन द रीजन, अगला क्वेश्चन है mention the reason for depression in teenagers, यानी टीनेजर्स में डिप्रेशन का जो रीजन है, कारण है, वो बताइए। पीर प्रेशर है, या poor performance in the exam है, या inability to live up to parents expectation है, या ऑल ऑफ the above है। तो चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? तो यहाँ पर आप डी भी करेक्ट आंसर लगा सकते हैं कि ऑल ऑफ the above, यानी चारों सही है, यानी पीर प्रेशर जो है, बहुत ज़्यादा प्रेशर जो होता है काम का, वो भी मतलब हो सकता है, या पुअर इन परफॉर्मेंस इन एग्जाम, यानी एग्जाम में अच्छा प्रदर्शन ना कर पाने के कारण ये भी एक प्रेशर का कारण है, या अपने पेरेंट्स की आशाओं के प्रति जो है वो योग्य साबित ना हो पाना, ये मेन कारण रहता है, तो ये ज़्यादा प्रेशर डालता है। तो चारों तीनों ऑप्शन आपका सही है, तो डी वाला करेक्ट कर दीजिए, ऑल ऑफ the above. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, according to doctors what was the cure of her illness, यानी उसके इलनेस का क्या क्योर था, मतलब उसकी जो दवा आप कह सकते हैं कि वो किस तरह से उसकी बीमारी ठीक हो सकती थी डॉक्टर्स के अनुसार, यानी डॉक्टर ने क्या चीज़ बताया कि कैसे उसकी बीमारी जो है वो दूर हो सकती है। उसकी का मतलब यहाँ पर जॉन्सी से रिलेटेड है दोस्तों, जॉन्सी। तो चार ऑप्शन है, मेडिसिन से, या स्ट्रांग मेडिसिन से, या लव एंड केयर से, या her own willing to live.
यानी चार ऑप्शन दिया गया है, तो मेडिसिन या स्ट्रांग मेडिसिन या लव एंड केयर, प्रेम और ध्यान देना उसकी देखभाल करने से, या her own willing willingness to live यानी जीवन के प्रति उसकी जो स्वयं की इच्छा थी तो उससे। तो ऑप्शन नंबर डी ही करेक्ट रहेगा दोस्तों, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, यानी जीवन के प्रति उसकी तीव्र इच्छा जो है उसी से वो जिंदा रह सकती है, यानी अगर उसने जीने की इच्छा छोड़ दी तो उसकी मृत्यु संभव है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, what is Ivan Chervikov watching when he sneezes on the man in front of him, यानी जो इवान चेरविकोव थे वो क्या चीज़ देख रहे थे when he sneezes on the man in front of him, यानी उनके सामने जब मैन के सामने उन्होंने स्नीज किया तो वो क्या चीज़ देखते थे। ओपेरा देख रहे थे, सर्कस शो देख रहे थे, सिम्फोनी देख रहे थे कि एक प्ले देख रहे थे, नाटक देख रहे थे। तो क्या देख रहे थे दोस्तों? एन ओपेरा देख रहे थे। ये क्वेश्चन आपका दोस्तों, आपकी कहानी जो है The Lament Anton Chekhov की, उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन रहेंगे। तो आगे देखते हैं कि what is General Bryzgilov's first reaction to Chervikov, यानी चेरविकोव के प्रति जो था वो जनरल ब्रिज को ब्रिज लो का फर्स्ट रिएक्शन, जो पहला रिएक्शन था वो क्या था। तो ही accept the apology amiably with a smile, smile के साथ उनकी जो अपोलॉजी थी यानी जो प्रार्थना थी या उसको स्वीकार कर लिया, या he is furious with Chervikov यानी चेरविकोव से बहुत ज़्यादा क्रोधित हो गए, या he wants Chervikov to let him be यानी उनके साथ रहने दिया, या he is appalled but Chervikov's rudeness. तो चार ऑप्शन है दोस्तों, आपको ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट रहेगा, he wants Chervikov to let him be यानी उनको रहने दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the total number of time Chervikov attempts to apologise to the general, यानी जनरल से कितनी बार उसने माफ़ी मांगने की कोशिश की, टोटल नंबर यानी कितनी बार, वन, थ्री, फाइव या ट्वेंटी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही रहेगा, यानी पाँच बार उसने क्या था, चेरविकोव ने जनरल से माफ़ी मांगने की प्रयास किया था, कोशिश की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what happens when when the general so angry with Chervikov he yells get out, यानी जब उसने कहा था कि गेट आउट, बहुत ज़्यादा उससे क्रोधित था चेरविकोव से जनरल, तो क्या हुआ था। तो Chervikov went to his wife at home, यानी अपने वाइफ के पास चला गया, या Chervikov becomes angry and takes back all his apologies, यानी क्रोधित हो गया और अपनी जो उसने सारी क्षमा जो मांगी थी उसको वापस ले लिया, गलतियाँ जो स्वीकार की थी वो सब भूल गया, या Cherbakov goes home and dies यानी घर गया और मर गया, या Cherbakov attempts to write a letter to apologise to the journal यानी उसने एक लेटर लिखने की कोशिश की जर्नल से माफ़ी मांगने के लिए। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही है कि Cherbakov goes home and dies यानी घर गया और उसकी मृत्यु हो गई, यही यहाँ पर सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on what holiday does ने हाँ Nebi Razmyamov volunteer to work on, यानी किस हॉलीडे पर नेबी रेजमो वॉलंटियर जो था टू वर्क ऑन करता रहता था, काम करता या छुट्टी के दिन भी काम करता था, किस छुट्टी पर, ईस्टर पर, क्रिसमस पर या पास ओवर पर या गुड फ्राइडे पर। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, यानी ईस्टर के छुट्टी पर तब भी वो काम करता रहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do Nebi Razmyamov and Paramon hear through the vents, यानी बेंट के थ्रू उन्होंने झरोखे के थ्रू क्या चीज़ सुना, नेबी राजमो एंड पैरामोन ने क्या सुना, a carriage crash, children playing या चर्च बेल्स एंड कैरिज या वॉइसेज। तो चारों ऑप्शन में से दोस्तों आपका कौन सा सही रहेगा, चर्च बेल्स एंड कैरिएज, यानी चर्च की बेल सुनी और वाहन या इन सब चीज़ की आवाज़ सुनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the full name of the sledge driver, यानी स्लेज ड्राइवर जो था, घोड़ा गाड़ी जो चालक था, वो उसका ड्राइवर का क्या नाम था। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, चारों में से कौन सा सही था, लोना मालापो या लोना सोलोखो या लोना लोना ही था या लोना पैटापो। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी आपका सही है, उसका पूरा नाम क्या था स्लेज ड्राइवर का, लोना पोटापो था। तो ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to which country does the story belong, यानी ये स्टोरी जो है, लेमेंट स्टोरी जो है वो किस कंट्री से बिलोंग करती है, फ्रांस से, न्यूजीलैंड से, रसिया से या जर्मनी से। चार ऑप्शन है, चारों में से दोस्तों ये कहानी आपकी जो है वो कहाँ से बिलोंग करती है, सी नंबर यानी रसिया अर्थात तो रूस से बिलोंग करती है, वहाँ से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the who is the author of the story, यानी इस स्टोरी का आथर कौन है, तो एंटन चेखव हैं या टॉलस्टॉय हैं या डब्ल्यू एस माम हैं या मिखाइल सोलोखोव हैं। तो अभी बताया आपको एंटन चेखव जो हैं वही इसके राइटर हैं। Who is Lona's first fare, यानी पहला भाड़ा जो लोना का था वो क्या था, अब अभी बताया गया कि वो गाड़ी चलाने वाला था, तो उसका भाड़ा, पहला भाड़ा क्या था, आ रिच मैन था, आ मिलिट्री ऑफिसर था, आ पीजेंट किसान था, ब्यूटीफुल सुंदर महिला थी। तो कौन सा था दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, यानी मिलिट्री ऑफिसर। उसका पहला भाड़ा जो कौन था वो क्या था, मिलिट्री ऑफिसर यानी सेना का एक अधिकारी था।
अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, Lona is very sad because his या हिज, अब यहाँ पर भरना है चार में से, हैज डाइड रिसेंटली, यानी लोना बहुत ही दुखी था क्योंकि कौन मर गया था उसका, चार ऑप्शन वाइफ, सन, डॉटर या हॉर्स। तो चारों में से दोस्तों आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है वो बी सही हो जाएगा, यानी उसका पुत्र जो था वो मर गया था, जिसके कारण वो बहुत ही ज़्यादा उदास था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोना सेकंड फेयर वाज, यानी उसका सेकंड फेयर क्या था, दूसरा भाड़ा जो क्या था, बिजनेसमैन था, मिलिट्री ऑफिसर था, या थ्री ऑबनॉक्सियस यंग मैन थे, यानी तीन शरारती व्यक्ति, या नन ऑफ these. तो यही ऑप्शन आपका सही है, थर्ड वाला, यानी थ्री एबनॉक्सियस यंग मैन, यानी तीन युवा जो थे शरारती लोग वही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the end Lona turns to his, Lona turns to his share his grief, यानी लोना घूमा, अंतिम में लोना जो है वो किसके पास अपने दुख को शेयर करने के लिए, बांटने के लिए जाता है, हार्स के, घोड़े के पास, फ्रेंड मित्र के पास, फादर पिता या वाइफ पत्नी के पास। तो चारों में से दोस्तों ए वाला सही है, यानी हॉर्स के पास, यानी घोड़ा गाड़ी जो मतलब घोड़े के पास जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who says we shall all die, हम सब मरेंगे, यानी ये जो अकाट्य सत्य है ये बात किसने कही, लोना ने कही, द मिलिट्री ऑफिसर ने कही, अ कैब ड्राइवर ने कही या यंग मैन ने कही। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही है, ए यंग मैन ने, यानी एक युवा व्यक्ति ने ये बात कही कि बी सैल ऑल डाई, यानी हम सबको मरना पड़ेगा या हम सब मरेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कौन सा क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन देख लीजिए फटाफट। Guy de Maupassant was the author, he was, यानी वो आथर थे, और आथर थे तो वो कहाँ के थे ये आपको बताना है। गाई डी मॉपसेंट जो आपके थे वो आथर वो कहाँ के थे, ये Guy de Maupassant was the author he was, यानी वो एक थे, मतलब वो एक आथर थे, वो क्या मतलब थे, क्या थे, अमेरिकन थे, इंग्लिश थे, रशियन थे या फ्रेंच थे। जी हाँ, ये पूछ रहा है। तो क्या थे, अमेरिकन थे कि इंग्लिश अंग्रेज़ थे या रूस के निवासी थे या फ्रांसीसी निवासी थे। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही है दोस्तों, फ्रेंच थे। वो कौन थे दोस्तों, फ्रेंच थे। और इनकी कहानी जो है दोस्तों, जो इनकी स्टोरी आपके कोर्स में है the terror, आपने अगर अभी तक वो फिर एक बार से बता रहा हूँ सिलेबस का वीडियो नहीं देखा है तो उसको जरूर देखिएगा। अब आगे देखते हैं, ही लिव्ड इन द, कब वो रहते थे, एटीन सेंचुरी में, नाइनटीन सेंचुरी, ट्वेंटी या सेवनटीन सेंचुरी में, किस शताब्दी में रहते थे दोस्तों, अठारहवीं में, उन्नीसवीं में, बीसवीं या सत्रहवीं में। तो ऑप्शन नंबर बी सही है, उन्नीसवीं शताब्दी में वो रहते थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अगला, In the Terror the main character was, यानी टेरर जो कहानी है उसमें मेन कैरेक्टर कौन है? मंसूर रेमन है या पियरी डेक्रोसेल है या गाई डी मॉपसेंट है या एन अननोन पर्सन है। तो यहाँ पर दोस्तों उसका मेन कैरेक्टर जो है वो ए नंबर यानी मंसूर रेमन, यही आपका मेन कैरेक्टर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। He was यानी वो था क्या चीज़, टॉकिंग टू अ फ्रेंड, व्यक्ति से बात करता हुआ करने वाला, या writing a letter to a friend, मित्र को पत्र लिख रहा है, या थिंकिंग अलाउड या ड्रीमिंग, किस तरह का था दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर बी सही रहेगा, writing a letter to a friend. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। The main character was soon, यानी जो मेन कैरेक्टर था वो जल्द ही, अब चार ऑप्शन इसी पर वाज, उसके बाद बीच में भरना है, फिर उसके बाद सून लिखा हुआ है, यानी मुख्य कैरेक्टर जो था वो गोइंग टू the war यानी वार के लिए जा रहा था, गेटिंग मैरिड शादी करने के लिए, स्टार्टिंग अ न्यू जॉब नई नौकरी के लिए, या गोइंग टू यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी मतलब विश्वविद्यालय के लिए जा रहा था। चार ऑप्शन है दोस्तों, तो यहाँ पर जो है बी वाला सही है, गेटिंग मैरिड यानी शादी करने। जो मेन कैरेक्टर था वो क्या करने जा रहा था, शादी करने, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। He was afraid of, वो भयभीत था शादी करने से, गेटिंग मैरिड से, बीइंग एलोन अकेले रहने से, स्पिरिट्स आत्माओं से या पीपल लोगों से। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, बी वाला ही सही रही, सही रहेगा, बीइंग एलोन यानी अकेले होने से वो बहुत ज़्यादा घबरा रहा था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was Raymond decide to marry, marry करने के लिए को मतलब शादी करने के लिए क्यों डिसाइड करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है टू, हाँ सॉरी चार ऑप्शन दिए गए हैं, to gratify his sexual desire यानी सेक्सुअल डिजायर को कंप्लीट करने के लिए, he needs a nice cook, उसको एक कुक की ज़रूरत थी, बहुत ही अच्छे कुक की यानी भोजन पकाने वाले रसोइये की ज़रूरत थी, या he needs a companion उसको एक साथी की ज़रूरत थी, या he is afraid of being alone यानी वो अकेले रहने से घबराता था। तो अभी ऊपर के क्वेश्चन में आप समझ चुके हैं कि वो क्या था, अकेले रहने से घबराता था, तो डी नंबर ऑप्शन ही यहाँ पर करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the name of the woman Raymond is marrying, यानी जिससे रेमन शादी कर रहा है उस वोमेन का क्या नाम था। तो मैडमोसेल लेजोल था, या मिस एनी था, या साइमन डी ब्यूवियर था, या बेटी फ्रीडन था। तो चार ऑप्शन है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर ए ही सही है दोस्तों, मैडम ओसेल लिजोल। जी हाँ, क्या नाम था उसका, मैडम ओसेल लिजोल, ये उस औरत का नाम था, उस महिला का कि जिससे वो शादी करने जा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to whom does Raymond write a letter informing to his decision of getting married, यानी किसने, किसको, रेमन ने किसको पत्र लिखा, किसको इन्फॉर्मेशन देने के लिए पत्र लिखा कि वो मैरी करने जा रहा है, शादी करने जा रहा है। तो मॉपसेंट को लिखा या पेरी डिक्रोसाइल को लिखा या लेजोल को लिखा। तो चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है दोस्तों? तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है पियरी, पियरी डिकर्ली, अर्थात बी वाला ऑप्शन आपका सही रहेगा, यही करेक्ट आंसर है। यानी उन्हीं को उन्होंने क्या किया था, पत्र लिखा था कि वो शादी करने जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the narrator in the story. इस कहानी का द टेरर जो कहानी है इसका नरेटर यानी कथावाचक कौन है? रेमन है या रेमन्स फ्रेंड है या मॉपसेंट है या एक अननोन पर्सन है। तो चारों में से कौन सा सही है यहाँ पर दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर इस कहानी का जो कथावाचक है वो ए ही है, अर्थात रेमन ही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the story the terror. Terror कहानी का लेखक कौन है? तो मॉपसेंट हैं, लियो टॉलस्टॉय हैं, एंटोन चेखो हैं या ओ हेनरी हैं। तो चार ऑप्शन, चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए ही सही है, बार बार वही आ रहा है, मॉपसेंट ही है। रेमन सफर्स फ्रॉम किस चीज़ से वो सफ़र था, पीड़ित था, किस चीज़ से परेशान था? सीरियस मेंटल डिसऑर्डर से या समनैम्बुलिज्म से या सेक्सुअल डिसऑर्डर से या इंसेंटी इंसेंटी सैनिटी से परेशान था। तो चारों में से कौन सा सही है दोस्तों, फटाफट बताइए। तो चारों में से आपका ये सही हो जाएगा option number A, serious mental disorder, यानी मानसिक उसका डिसऑर्डर जो था, यानी उसी से वो परेशान था। What is the French title of terror, यानी टेरर का फ्रेंच टाइटल का है, यानी फ्रेंच शीर्षक इस कहानी का क्या है? लियोन है, स्यू है, ल्यू है या नन ऑफ these है। तो चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी सही है, यानी फ्रेंच इस शीर्षक का, टेरर का जो फ्रेंच शीर्षक हो सकता है, उसका जो फ्रेंच वर्जन है वो क्या है? ल्यू है, लुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does Raymond find in his room. अपने रूम में वो क्या पाता है? A man sitting on a chair, एक व्यक्ति को चेयर पर बैठा हुआ, या थीफ को, या घोस्ट यानी भूत को, या स्नेक सांप को। तो चारों में से क्या पाता है दोस्तों? तो a man sitting on a chair, यानी एक व्यक्ति को अपने सीट पर बैठा हुआ है, यही पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन आपका है कि who is the writer of the story Barbers Trade Union, यानी बार्बर्स ट्रेड यूनियन बहुत ही फेमस स्टोरी है दोस्तों। इस स्टोरी के राइटर कौन है? इस स्टोरी के राइटर कौन है, अर्थात लेखक कौन है? तो आर के नारायण है, मुल्क राज आनंद हैं, या रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, या ए पी जे अब्दुल कलाम हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही रहेगा। कौन रहेगा? मुल्क राज आनंद जो हैं वो किसके? बार्बर्स ट्रेड यूनियन के राइटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was the age gap between the narrator and Chandu, यानी कथावाचक और चंदू के बीच में कितने एज का गैप था? छः महीने का, आठ महीने का, चार महीने का या एक साल का? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही रहेगा, यानी छः महीने का गैप था, यानी दोनों में, दोनों की एज में छः महीने का गैप था। नेक्स्ट क्वेश्चन है what did narrator's mother resented, narrators की मदर जो थी क्या चीज़ रिसेंट करती हैं? तो that Chandu was a barber's boy या Chandu was a low caste boy, यानी किस चीज़ को लेकर वो बताती हैं कि वो बार्बर नाई का लड़का है या नीची जात का लड़का है, या that Chandu won a scholarship at school, यानी चंदू ने स्कूल में एक स्कॉलरशिप पाई है, या all of the all of the above, यानी ऊपर के जितने भी ऑप्शन हैं सब। तो चारों में से ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर डी सही रहेगा, यानी ऑल ऑफ the, यानी लेखक की माता ने उसको, मतलब नरेटर की माता ने, यानी कथावाचक की माँ ने उसको ये भी चीज़ बताया चंदू के बारे में कि वो नाई का लड़का है, लो कास्ट का है और उसने स्कूल में एक स्कॉलरशिप यानी छात्रवृत्ति भी पाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है why did the narrator envy Chandu, यानी चंदू से उसको मतलब जलन कह सकते हैं आप कि किस तरह से उसको थी चंदू से, तो because he won a scholarship at school, क्योंकि स्कूल में उसने स्कॉलरशिप पाई थी, या because of the freedom Chandu enjoyed, या स्वतंत्रता फिर उसको बहुत ज़्यादा थी चंदू को जो एंजॉय कर रहा था इससे, या because Chandu was good at reciting poetries, या कविता गाने में चंदू बहुत अच्छा था, या because Chandu was good at making and flying kite, यानी काइट बनाने में या उड़ाने में बहुत ज़्यादा अच्छा था। तो इन किन चीज़ मतलब इन सब में किन चीज़ों से जो नरेटर था वो चंदू से लेकर परेशान था, ईर्ष्या रखता था उससे। तो चारों में से दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चूँकि चंदू को जो स्वतंत्रता प्राप्त थी वो अपनी स्वतंत्रता का जो एंजॉय करता था इस तरह से नरेटर को नहीं प्राप्त थी, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा परेशान था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how did did narrator reacted to Chandu's new attire, यानी चंदू की न्यू अटायर पर, नए अटायर पर वो किस तरह मतलब रिएक्ट करता है, प्रतिक्रिया करता है। तो he was thrilled, he was mad at Chandu, he abused Chandu, he shouted at Chandu. तो चारों में से दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही सही रहेगा, he was thrilled. Next question देखते हैं, for how much did Chandu brought the bicycle, कितने में चंदू बाइसिकल लेकर आता है? तो ten rupees, five rupees, fifteen rupees या एट रुपीज़, यानी दस रुपये, पाँच रुपये, पंद्रह रुपये या आठ रुपये। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही रहेगा, पाँच रुपये में वो मतलब बाइसिकल साइकिल खरीद के लाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what was the name of the saloon that Chandu opened with the help of other barber, यानी दूसरे नाइयों के हेल्प से, मदद से चंदू जो है, जो सैलून खोलता है, अर्थात बाल काटने की जो दुकान खोलता है, चंदू ओपन खोलता है, उसका क्या नाम था? तो बार्बर ट्रेड यूनियन था, या Rajkot district barbers brothers hair dressing and shaving salon था, या Rajkot brothers hair dressing and shaving salon था, या barbers barber brothers hair dressing and shaving salon था। तो इन चारों में से कौन सा था ये? तो यहाँ पर दोस्तों उसकी दुकान का क्या नाम था? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, Rajkot district barber brothers hair dressing and shaving salon, ये उसकी दुकान का नाम था चंदू के, जो उसने नाइयों की मदद से खोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what was Chandu secret dream, यानी उसका जो सेक्रेट ड्रीम था, उसका जो स्वप्न था वो क्या था? मैरिंग या नर्स, एक नर्स से शादी करने की, या ओपनिंग या अ सैलून, एक सैलून खोलने की, या बीटिंग the landlord को पीटने की, या बिकमिंग अ नर्स, एक नर्स बनने की। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी ही आपका सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी सही है, ओपनिंग अ सैलून, एक सैलून खोलने की, अर्थात एक नाई की दुकान खोलने की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदू फादर डाइड आप, चंदू के फादर जो थे उनकी मृत्यु हो गई थी किसी से? ट्यूबरकुलोसिस से, न्यूमोनिया से, थायराइड से या कैंसर से। चार ऑप्शन है, चारों में से कौन सा सही है? चंदू की मृत्यु जो है वो चंदू के पिता की मृत्यु दोस्तों किस तरह से हुई थी? तो ट्यूबरकुलोसिस से, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट रहेगा, अर्थात ट्यूबरकुलोसिस टीबी जिसको कहते हैं आप, उससे, क्षय रोग से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what did Chandu win at school, school पर चंदू को क्या चीज़, मतलब क्या चीज़ उसने पाया, क्या चीज़ जीता? ट्रॉफी जीता, रेस जीता, कप जीता या स्कॉलरशिप जीता? तो अभी पहले ही बात आई थी दोस्तों, क्या जीता था? डी नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट रहेगा, स्कॉलरशिप, अर्थात चंदू को स्कूल में क्या मिला था दोस्तों? स्कॉलरशिप मिला था, वो स्कॉलरशिप पाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the name of the landlord in the story, कहानी में लैंडलॉर्ड का क्या नाम है, यानी जो जमींदार था उसका क्या नाम था? विजय चंद था, हुकुम चंद था, या परमानंद था, या पादरे साहब था। तो चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? लैंडलॉर्ड का क्या नाम था? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही सही रहेगा, विजय चंद। क्या रहेगा? विजय चंद नाम था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the Barber Trade Union? Barber Trade Union के आथर कौन है? आर के नारायण, अनीता देसाई, टैगोर या मुल्क राज आनंद है। तो ऑप्शन नंबर जाहिर सी बात है डी नंबर सही है, मुल्क राज आनंद साहब का ही ये नॉवेल है। नेक्स्ट कहानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हुज सन वाज देवी, किसका पुत्र देवी था? देवी किसका पुत्र था? साहूकार का था या प्रीस्ट पुजारी का था, लैंडलॉर्ड यानी जमींदार का था या नरेटर का था यानी कथावाचक का था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा सही रहेगा दोस्तों? यानी देवी किसका पुत्र था? ऑप्शन नंबर सी सही रहेगा, लैंडलॉर्ड का पुत्र था। किसका पुत्र था? जमींदार या भूस्वामी लैंडलॉर्ड का पुत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Chandu was the narrator senior by, Chandu जो नरेटर से सीनियर था कितने महीने? Six month, one year, six year या फोर मंथ। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए ही सही रहेगा, सिक्स मंथ यानी छः महीने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the doctor in the story? Story में डॉक्टर का क्या नाम था? डॉक्टर कलन खान या डॉक्टर कलन खान, दो बार कलान खान और कलन खान लिखा गया है, फिर डॉक्टर कलाल खान या डॉक्टर बिलायत खान। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में से कौन सा सही है दोस्तों? पहला ऑप्शन है डॉक्टर कलान खान, दूसरा है कलन खान, तीसरा है कलाल खान और चौथा है बिलायत खान। तो यहाँ पर आपका डॉक्टर का नाम जो हो जाएगा, डॉक्टर का नाम था बी नंबर वाला डॉक्टर कलन खान। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन कि in which district is the story set, किस डिस्ट्रिक्ट में, किस ज़िले में स्टोरी सेट की गई है? सियालकोट में, राजकोट में, पठानकोट में या नन ऑफ these. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी सही रहेगा, राजकोट। कहाँ पर दोस्तों? राजकोट में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the name of the village priest, यानी विलेज के प्रीस्ट का जो है पुजारी का क्या नाम था? चार ऑप्शन दिया गया है, पंडित नित्यानंद, पंडित देविका दास या अगला है पंडित परमानंद या पंडित श्रीधान श्रद्धानंद। तो कौन सा सही है? चार ऑप्शन दिया गया है दोस्तों। यहाँ पर पंडित जी का क्या नाम था, पुजारी जी का क्या नाम था? तो ऑप्शन नंबर सी सही है, पंडित परमानंद। क्या नाम था दोस्तों? पंडित परमानंद। तो ये इतने क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए हैं। इसमें लगभग आपके फोर यूनिट तक का कवर कर दिया गया है, फोर यूनिट तक का लगभग कवर कर दिए गए हैं क्वेश्चन। अब बाकी जो क्वेश्चन है आप एक आध दो Model Paper और देख लीजिएगा, सारे क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। तो वीडियो में अगर जानकारी अच्छी लगी हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।